Dear friends, welcome to our channel. आज की हमारी ट्रिक है यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन। ट्रिक है यूरोप का पेड़ा, यूरोप का पेड़ा दे फिर स्वाद बताऊंगा। यूरोप का पेड़ा दे फिर स्वाद बताऊंगा। तो यूरोप का से यूरोप प्लस का, का यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन। अब देखिए पेड़ा से पे, पेड़ा को डिवाइड कर लेंगे तीन हिस्सों में, P plus E plus D A. P से पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी चौदह सौ अट्ठानवे में, ई से अंग्रेज अथवा इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ में, डी ए से डच ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ दो में। दे फिर स्वाद को भी तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। डी ई से डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ सोलह में, फिर, फिर से फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ चौंसठ में, स्वाद से स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी सत्रह सौ इकतीस में, और बताऊंगा साइलेंट रहेगा। इस ट्रिक में भारत में यूरोप की कंपनियों के आगमन का नाम क्रम के अनुसार है। किसी भी ट्रिक को याद रखने के लिए उसे किसी घटना में जोड़ करके याद करने से वही आपको आसानी से याद हो जाएगी। ध्यान दें, एक व्यक्ति मिठाई की दुकान पर गया। दुकानदार ने कहा, आप यूरोप का पेड़ा ले लीजिए, बहुत अच्छा है। तो खरीदार व्यक्ति उसे कहता है कि पहले स्वाद टेस्ट करूँगा फिर खद-, खरीदूंगा। अब आप इस ट्रिक को एक बार पुनः पढ़ें और आपको आसानी से ये याद हो जाएगी। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा ने भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत एवं यूरोप के बीच समुद्री मार्ग की खोज की। पंद्रह सौ पाँच में फ्रांसिस्को द अल्मेडा भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया। पंद्रह सौ नौ में अल्फांसो द अल्बुकर्क भारत में पुर्तगालियों का वायसराय बना। अल्बुकर्क ने पंद्रह सौ दस में बीजापुर के यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीता। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में खोली। कॉर्नेलिस डेस्ता, डेस्तमान पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक था। डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन सत्रह सौ उनसठ ईस्वी को अंग्रेजों एवं डचों के बीच में हुए युद्ध बेदरा के युद्ध से हुआ। इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी में इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम ने ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार पत्र प्रदान किया।
प्रारंभ में ईस्ट इंडिया कंपनी में 217 साझेदार थे और पहला गवर्नर टॉमस स्मिथ था। मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम अंग्रेज कैप्टन हॉकिंस था, जो जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में 1609 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में गया था। 1615 में सम्राट जेम्स प्रथम ने सर टॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजा था। अंग्रेजों की प्रथम व्यापारिक कोठी अथवा फैक्ट्री सूरत में 1608 में खोली गई। 1611 में इस दक्षिण पूर्व समुद्री तट पर सर्वप्रथम अंग्रेजों ने मसूलीपट्टनम में व्यापारिक कोठी की स्थापना करी। मसूलीपट्टनम में प्रथम कोठी स्थापित करी। प्रथम कोठी स्थापित करी थी कहाँ पर? सूरत में, जो बंद हो गई थी। उसके बाद दूसरी 1611 में मसूलीपट्टनम में। सोलह सौ इकसठ ईस्वी में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाल की राज राजकुमारी कैथरीन से होने के कारण चार्ल्स को दहेज के रूप में बम्बई प्राप्त हुआ था, जिसे उन्होंने 10 पाउंड के वार्षिक किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। सोलह सौ निन्यानवे में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन गाँव सुतानुती, काली कालीघाट और गोविंदपुर की जमींदारी और बारह सौ रुपये भुगतान कर प्राप्त की और यहाँ पर फोर्ट विलियम का निर्माण किया। कालांतर में यही कोलकाता नगर कहलाया, जिसकी नींव जॉर्ज चार्नोक ने रखी। भारत में फ्रांसीसियों की प्रथम कोठी फ्रैंको कैरो के द्वारा सूरत में अट्ठा सोलह सौ अड़सठ में स्थापित की गई। सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांसीसी मार्टिन ने पांडिचेरी की स्थापना की। प्रथम कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस में हुआ। ऑस्ट्रिया के ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकारी युद्ध से ये प्रभावित था। सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में हुई एला सापल की संधि के द्वारा ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकारी युद्ध समाप्त हुआ और इसी संधि के तहत प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ। दूसरा कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन में हुआ और इस युद्ध में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले की हार हुई, उसे वापस बुला लिया गया और उसकी जगह गोडेहू को भारत में अगला फ्रांसीसी गवर्नर बनाया गया। पांडिचेरी की संधि जनवरी सत्रह सौ पचपन के साथ ही इसका युद्ध विराम हुआ। कर्नाटक का तीसरा युद्ध सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ में हुआ। सत्रह सौ छप्पन में शुरू हुए सप्तवर्षीय युद्ध का एक अंश था।
पेरिस की संधि होने पर यह युद्ध समाप्त हुआ। 1760 में अंग्रेजी सेना ने सर आयर कूट के नेतृत्व में वांडीवाश की लड़ाई में फ्रांसीसियों को बुरी तरह से हराया। सत्रह सौ इकसठ में अंग्रेज़ों ने पांडिचेरी को फ्रांसीसियों से छीन लिया। सत्रह में हुई पेरिस की संधि के द्वारा अंग्रेज़ों ने चंद्रनगर को छोड़कर शेष सभी अन्य प्रदेशों को लौटा दिया, जो सत्रह सौ उनचास ईस्वी तक फ्रांसीसी के कब्जे में थे। ये प्रदेश भारत की आज़ादी तक फ्रांसीसियों के कब्जे में रहे।